आधिनंदन के एक बाध जोदार तालियों से तालिक भरी भजची चाहिए सुबह का समय है करें सरका अभीनंदर करें एक बाद जोरदार ताली हमारे मुक्तिफी के लिए करनी चाहिए हम सब के प्रेजना स्वोत मार्व दर्सक आप तोस्ते होगे कि राजस्टी को कब काम करने का मौका मिला से तो जितना इनके बारे में हम लोग बिहार में पढ़ें लिखें जिलों में जब ये सब्सक्राइब के अच्छे कारियों की चर्चा वहां से भी बहुत इंपुट आपको मिलता है जिससे आप सबस सकते हैं कि कोई हमारा प्रेजना से नजदीक नहीं दूर भी रहे हो सब्सक्राइब कर दाया है तो बास्तर में जो एक सब्सक्राइब का वोकार से उचल रहा है चलाया जाना तो यह काफी परम आवश्यक्त है समास के अंदर से इसके अंदर को करप्शिन फिर्टी जो रूख होना चाहिए जनता में होना चाहिए तो इसके लिए जैसे इन इसरों बटाया है कि सोला अगास सब्सक्राइब कर दरू का अब अधार्टा जालूपका प्तेशिक निकार सामाय वे एक प्रिए जायाते हैं और इप्रेंग सब्सक्राइब तर्फिर्ट पर्टेल इस से इसका समाक्रा होता है। सदार पटेल भी सिर्फ पोम मेनिस्टर ही नहीं परकिए हम्लों की इस सर्विसे से, ऐलेजिया सर्विसे से, इस, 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 जिसको स्टील फ्रेम और प्रफूसी बोलते है। तो उसको भी सास्वा तरफने में कॉंटिम्यू कराने में उसको आली बनाने में, उनकी बड़ी भूविकात थी और हम लोगी जो एक एड़मी है, प्लीसिक एड़मी है है एजरवार उसमें एक बहुत भी बिशाल स्टैच्यू, हम लोग प्रविश करते हैं उस प्रजिक्शन सहस्तान में तो उने के स्टैच्यू के संभव को सपत्य आया जाता है। हर कार्स्टान में होता है। इस विए कि आप उद्वोधित होते रहें, उद्प्रेडिक होते रहें के पैक्जित कुछे और वहाने जोगरास करें इसकोछे तो संदार पटेल भी हमारे पुरी सेवा करने तो पुरी सेवा और अन्य जोपिर वांतिये सेवाएं में हैं। पुद्पर तरह तरह की विचार आरे हैं। लेकिन सेवाएं, पटेल दीने इने, किन सभी सेवाओं को आगे प्विष्ची ने जारी राई जाता है। वड़ा हैं। इसके कारण हम लोगरा हैं। और इन से वाओं ने चाहिए जो भी खामियां वो पूरे देश को एक उत्रत्ने में बड़ी होनी का निभाई है। बहुत बढ़िनात दिया जाता है। हम लोग ट्रेनिंग में हैजरवाद में जसके कुछी दीन हुआ होगा। तो पता चलाएक है जरवाद स्टेडियम में सुवर सुवर। बरस्टाचार के खिलाफ जन सामानने में चेतना जागरत करने के लिए राश्ट्री अस्तर पर बिभिन परकार के कार्शकरम चलाया जाते हैं। तो युनियन हर संस्था चलाती है। जितने सारी संस्थाएं हैं वो सपत लेती हैं कि हम बरस्टाचार को सहर नहीं करेंगे और बरस्टाचार की जहां कहीं कोई द्रिस्टान ताएंगे तो उसके खिलाफ काफी प्रतिवद्ध हो करके लड़ेंगे। तो यह एक कोई खास संगठन के द्वारा नहीं चला जाते हैं। पूरे केंद्र सरकार की ओर से इंस्ट्रक्शन्स निर्गत होते हैं। और सभी प्रतिस्थान जो सरकारी हैं, पब्लिक सेक्टर हैं, लोकुपक्रम हैं। वो सभी इसको मनाते हैं, सपत लेते हैं, और तरह तरह के कार्स्क्रम आयवजित करते हैं, ताकि जन सामान में चेतना जागरत हो, जन सामान में वरस्टा चार को सहन, किसी भी अस्तर पे नहीं किया जाए, इसके लिए जनता को जागरू करना है, उसके राइट्स क्या हैं। जैसे आप देखते हÖंगे, कोई स्कीम ही बन रहा है, तो वहां उसके स्कीम का पुरा डीटेल लिखा रहता है, कि ये कितने की योजना है, कब तक बननना है, क्या है, कौन बना रहा है, क्या उसमें यूज होना है, तो ये जनता की सूचना के लिए रहती है. जनता को RTI में जैसे मैंने बोला कि RTI के अंतरगत जनता को काफी ससक्त किया गया है उसको जैसे हम लोग पूलीस को हतियार मिलता है ना हतियार और गोलावारूद मिलता है लड़ने के लिए अपने दुसमनों से उसी प्रकार से जनता को वरस्टा चार से लरने के लिए RTI Act और बहुत सारे Acts है या जिसे PMLA Act आप अभी सुने होंगे कि Prevention of Money Laundering Act जिसके तहत अभी संपत्ती जब्त हो रही है 2005 में आया था ये Act और आप हर दिन सुन रहे होंगे कि जो व्रस्टा चार से अर्जित संपत्ती है उसको सरकार अधिग्रहित कर लेती है उसको फोरफिट कर लेती है तो यह पहले नहीं था पहले उतना ससक्त कानून नहीं था और इस कानून में और धार दार बनाया जा रहा है तो पहले था कि वह रस्टा चार से आपने संपत्ती अर्जित कर लिया और उसका उपभोक कर रहे हैं पुरा चक्कर पान कर रहे हैं लेकिन आज के रेट में कि ठीक है आप रस्टा चार से अर्जित किये हैं जैसे ही सरकार को इसकी जानकारी मिलेगी तो उसको सरकार राजस करने के लिए कंफिस्केट करने के लिए पूरी प्रक्डिया चलाती है और बहुत सारे आपने देखा हो गया कि यहां पर हुआ भी है जैसे हमें अस्मरन हो रहा है कि बहुत सारे लोगों ने संपत्ती अरजित किया था बहुत सारे जो अपराधी हैं चर्चित जिन्होंने अपराध के माध्यम से संपत्ती अरजित किया उनके भी बहुत सारे लोगों के संपत्ती यहां पर बिहार में जब किया और बिहार इसमें अगर नहीं रहा है आपको यह जानकारी देने में मुझे भर्स हो रहा है कि 2005 में कानून बना था और बिहार बरी तेजी से इस कानून का उपयोग किया और पूरे देश में बिहार PMLA एक्ट और और में काफी काम किया और 2010 में आर्थिक अपराद इकाई का स्रिजन हुआ अपरादन संदान विभाग से अलग प्रिथक करके और उसको मैंडेट दिया गया कि आप PMLA के तहट कारवाई के लिए रेकुमेंड करें एक से बहुत बड़े बड़े चर्चित जो समाजिक छेत्र में भी जो अपनी पैट बनाए हुए उनकी संपत्तियां जब्त हुए तो इसका प्रवाव पड़ता है जब इतनी मेहनत से कोई भी अपराधी संपत्ति अरजित करता है बरसों के दोरान और उसको आप एक स्ट्रोक में जब्त कर लेते हैं तो उसका तो फिर लगता है कि नहीं यह घाडे का सौधा है कोई भी आदमी काम कोई क्यूं करता है चुक्कि दे कॉस्ट बेनिफिट अन तो इस दिसा में कार्ड़ हो रहा है रस्टाचार के प्रती जो हमारे लीगल टूल्स है जो कानूनी हमारा हतियार है वो भी काफी ससक्त हुआ है और जो तंत्र है हमारा वो भी काफी सक्त हुआ जैसे अब रोज देख रहे हैं कि आदा निउस तो उसी का रहता है जो भी संस्थाएं है नॉट ओनली इडी बट एस्टेट की भी विजलेंस ब्यूरो है देखें हो हर सप्ता कोई नो कोई कारवाई होती है तो यह पूरा जो तंत्र है वो क्रिया सील है इस दिसा में कि प्रताचार को समित किया जाए उसको कंटेंड किया जाए उसको में Oasis Fertility के कम लागत वाले IPF उप्चार की साहता से अपना सपना पूरा करें और सभी को खुशखवरी दें पनोर्मा क्रोप जो सोचता है वो करता है ये लो मुह मिठा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुर्णिया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है मतलब ये घर कैसे चलेगा हम करेंगे क्या और माबाबुजी क्या बोलेंगे इसलिए मैं एक और मिठाई का डबबा लाए अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहाँ अपना घर भी तो नहीं है वहाँ इसलिए तो एक और मिठाई का डबबा अलग से लाया हूँ अपने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर, आलिशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग अड़े अड़े आप क्यों मूमीठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं घर वापसी की खुशी पूर्णिया में e-homes panorama के संग e-homes panorama luxurious, lifestyle redefined